नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या WHATSAPP कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civil है।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है स्टडी फॉर एग्जाम्स में। दोस्तों, topic wise current affair को आगे बढ़ाते हुए आज भी हम लोग पांच टॉपिक को इस वीडियो के माध्यम से कवर करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहता हूँ, UPSC, APS, RO, RO, BO सहित हमारे कई पेड ग्रुप चल रहे हैं। अगर आप इन पेड ग्रुप जुड़ना चाहते हैं तो ये हमारे दिए गए नंबर है, इस पर कॉल या WHATSAPP करके जो है जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए लोग वीडियो शुरू करते हैं, देखते हैं आज को पहला टॉपिक। यहाँ पर जो, जो भी टॉपिक लिया जा रहा है वो जुलाई 2023 से लेकर जो है अब तक के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट आपकी परीक्षा के लिए हैं उनको कवर किया जा रहा है। तो यहाँ पर जो पहला टॉपिक है लुसाने डायमंड लीग 2023, इसे जो है टोक्यो ओलंपिक में स्वर्ण पदक जो विजेता रहे हैं नीरज चोपड़ा ने सत्तासी दशमलव छः छः मीटर दूर भाला फेंक कर जो है इसमें इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। तो लुसा, लुसाने डायमंड लीग 2023 में जो है गोल्ड मेडल नीरज चोपड़ा ने जीता है। और इससे पूर्व जो है टोक्यो ओलंपिक जो आयोजित किया गया था उसमें इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। और इससे पूर्व जो है दोहा डायमंड लीग में भी इन्होंने अट्ठासी दशमलव छः सात मीटर जो है भाला फेंक कर स्वर्ण पदक जीता था। अभी हाल ही में जो है विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में पुरुषों की भाला फेंक स्पर्धा में जो नीरज चोपड़ा जी हैं इन्होंने रजत पदक जीता है। और उसी प्रतिस्पर्धा में ग्रेनेडियन भाला फेंक के जो खिलाड़ी हैं एंडरसन पीटर्स ने जो है इन्होंने नब्बे दशमलव पाँच चार मीटर थ्रो के जो साथ जो है इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। तो विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप जो आयोजित किया गया था संयुक्त राज्य अमेरिका के ओरेगन में, ओरेगन में यहाँ पर नीरज चोपड़ा ने रजत पदक जीता है। और उसी प्रतियोगिता में ग्रेनेडियन भाला फेंक खिलाड़ी एंडरसन पीटरसन ने जो है नब्बे दशमलव पाँच चार मीटर थ्रो फेंक कर जो है वहाँ पर स्वर्ण पदक जीता था। और नीरज चोपड़ा जो है ये हरियाणा राज्य के पानीपत के रहने वाले हैं। इस प्रकार जो है टोक्यो ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाले जो खिलाड़ी हैं आपके नीरज चोपड़ा जी हैं। और इन्होंने लुसाने डायमंड लीग 2023 में गोल्ड मेडल जीता है। और इससे पूर्व दोहा डायमंड लीग में इन्होंने भी गोल्ड मेडल जीता था। और अभी हाल ही में जो है विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में इन्होंने रजत पदक जीता है। अगला जो टॉपिक है भारत के सॉलिसिटर जनरल। भारत के जो मौजूदा सॉलिसिटर जनरल रहे हैं तुषार मेहता जी, इनको कैबिनेट की नियुक्ति समिति एसीसी द्वारा जो है तीन साल के कार्यकाल का जो है विस्तार दे दिया गया है। इनकी जो नियुक्ति है वह विस्तार कर दी गई तीन साल के लिए। तुषार मेहता जी जो वर्तमान में सॉलिसिटर जनरल हैं। कैबिनेट की नियुक्ति समिति की जो स्थापना की गई थी, गठन किया गया था, वह 26 जनवरी 1950 को गठन किया गया था और इसके जो अध्यक्ष होते हैं वह प्रधानमंत्री होते हैं। अर्थात वर्तमान में जो है नरेंद्र मोदी जो है एसीसी के अध्यक्ष हैं। सॉलिसिटर का जो पद होता है वह देश का दूसरा सबसे बड़ा कानून अधिकारी होता है। सॉलिसिटर जनरल जो है वह देश का सबसे बड़ा कानून अधिकारी होता है और यह जो है अटार्नी जो अटार्नी जनरल होता है उसका सपोर्टी होता है और भारत का सबसे बड़ा जो कानूनी अधिकारी होता है वह अटार्नी जनरल होता है और इसी का जो सहयोग होती है, सहयोगी होता है आपका सॉलिसिटर जनरल होता है और इसका जो कार्यकाल होता है वो तीन साल के लिए जो है इनकी नियुक्ति की जाती है और वर्तमान में जो है तुषार मेहता हैं, इनका जो है तीन साल का विस्तार दिया गया है। अगला जो टॉपिक है भारत के पहले स्वदेशी परमाणु ऊर्जा रिएक्टर। भारत के पहले स्वदेशी परमाणु रिएक्टर का संचालन जो है गुजरात के सूरत जिले में काकरापार परमाणु ऊर्जा परियोजना के ए पी पी फोर में जो है शुरू हुआ है और यह जो है 700 मेगावाट का परमाणु ऊर्जा रिएक्टर है और यह जो रिएक्टर है यह वाणिज्यिक संचालन शुरू कर दिया है। इससे पूर्व भारत का पहला परमाणु रिएक्टर अप्सरा था और ये मुंबई के भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र के ट्राम्बे परिसर में बनाया गया था और इसका उद्घाटन है तो तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने 20 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को इसका उद्घाटन किया था। तो भारत के पहले स्वदेशी परमाणु ऊर्जा रिएक्-, ऊर्जा रिएक्टर जो है आपके गुजरात के सूरत जिले के काकरापार परमाणु ऊर्जा परियोजना में शुरू हुआ है और भारत का पहला परमाणु रिएक्टर आपके अप्सरा है। ये सभी फैक्ट आप लोग नोट करते चलिएगा। इलेक्ट्रॉनिक निर्यात 2022-23 वित्त वर्ष 2022-23 के दौरान तमिलनाडु जो है कुल पाँच दशमलव तीन सात बिलियन अमेरिकी डॉलर और इसका जो पूरे देश का जो निर्यात किया गया था उसमें लगभग तेईस फीसदी जो हिस्सेदारी रही है के साथ जो है इलेक्ट्रॉनिक सामान का निर्यात कर जो है इसमें पहला स्थान प्राप्त किया है। तो पहले स्थान में जो है इलेक्ट्रॉनिक निर्यात में पहले स्थान पर आपका तमिलनाडु है, दूसरे स्थान पर उत्तर प्रदेश है जिसने चार दशमलव नौ शून्य बिलियन अमेरिकी डॉलर के साथ जो है ये दूसरे स्थान पर है। तीसरे स्थान पर आपका कर्नाटक है जिसने टोटल जो है चार दशमलव पाँच दो बिलियन अमेरिकी डॉलर के साथ यह तीसरे स्थान पर है। तो इस प्रकार जो है इलेक्ट्रॉनिक निर्यात दो हज़ार बाईस तेईस में पहले स्थान पर आपका तमिलनाडु है, दूसरे स्थान पर अपना उत्तर प्रदेश है, तीसरे स्थान पर आपका कर्नाटक है। और तमिलनाडु में जो है इलेक्ट्रॉनिक निर्यात इसलिए ज़्यादा है क्योंकि वहाँ पर जो है Foxconn, Tata electronics, Salcomp, Siemens, Sony, ABB और pet पेगाट्रॉन सहित जो है बहुत सारी इलेक्ट्रॉनिक जो निर्माता कंपनियों ने जो है अपना निर्माण केंद्र बनाया है। तो यही कारण जो है इलेक्ट्रॉनिक निर्यात 2022-23 में जो है तमिलनाडु पहले स्थान पर रहा है। अगला जो टॉपिक है प्राकृतिक आर खोजा गया है भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जीएसआई द्वारा जो है उड़ीसा में भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक मेहराब जो है वो खोजा गया है। और यह जो मेहराब है यह एक अंडाकार का मेहराब है और इसकी जो आधार की लंबाई आपके तीस मीटर है और इसकी ऊंचाई आपकी बारह मीटर है। तो सीधी सीधी परीक्षा में आपको पूछेगा कि भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक आर्क या मेहराब जो है कहाँ खोजा गया था? आपके उड़ीसा में खोजा गया है। आइए इससे रिलेटेड कुछ प्रश्नों की हम लोग प्रैक्टिस कर लेते हैं। आपकी परीक्षा में किस प्रकार से प्रश्न पूछ सकता है। यहाँ पे दो स्टेटमेंट दिया गया है। पहला जो स्टेटमेंट है, लुसाने डायमंड लीग 2023 का खिताब नीरज चोपड़ा ने जीता है। दूसरा जो स्टेटमेंट है, भारत के पहले स्वदेशी परमाणु रिएक्टर का संचालन गुजरात राज्य में शुरू हुआ है। इसके लिए चार ऑप्शन दिएगा, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। इसका जो पहला स्टेटमेंट वह सही है, लुसाने डायमंड लीग 2023 का खिताब जो है नीरज चोपड़ा ने जीता है। इसका दूसरा स्टेटमेंट वह भी सही है आपका है। भारत के पहले स्वदेशी परमाणु रिएक्टर का संचालन जो है वो गुजरात राज्य के सूरत के काकरापार में शुरू हुआ है। तो इसके दोनों स्टेटमेंट आपके सही हैं। इसका जो ऑप्शन सी है वो आपका सही है। अगला जो स्टेटमेंट है उसको देखते हैं। अगला जो प्रश्न है, भारत के सॉलिसिटर जनरल संदर्भ में यहाँ पे चार स्टेटमेंट दिया गया है। पहला जो स्टेटमेंट है, सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता कार्यकाल तीन वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है। यह देश का सबसे बड़ा कानून अधिकारी होता है। भारत के वर्तमान अटॉर्नी जनरल आर वेंकटरमनी हैं और कैबिनेट की नियुक्ति समिति एसीसी के अध्यक्ष गृहमंत्री होते हैं। आपको, आपके लिए चार विकल्प दिया गया है, विकल्प आप लोग पढ़ लीजिए। पहला जो स्टेटमेंट वो आपका सही है, सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता का जो कार्यकाल है वह तीन वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है। दूसरा जो स्टेटमेंट वह गलत है, भारत का सबसे बड़ा कानून जो अधिकारी होता है वह सॉलिसिटर जनरल नहीं बल्कि महान्यायवादी होता है। महान्यायवादी जो है वह देश का सबसे बड़ा कानून अधिकारी होता है। सॉलिसिटर जनरल जो है वह महान्यायवादी का सहयोगी होता है, वह असिस्ट करता है। और तीसरा जो स्टेटमेंट है वो आपका सही है, भारत के वर्तमान अटॉर्नी जनरल जो आपके वह आर वेंकटरमनी है। अटॉर्नी जनरल जो है इसको हिंदी हम लोग महान्यायवादी के नाम से जानते हैं। तो यह तीसरा जो स्टेटमेंट आपका सही है। चौथा स्टेटमेंट आपका गलत है, कैबिनेट की नियुक्ति समिति एसीसी के जो अध्यक्ष होते हैं वह गृहमंत्री नहीं होते बल्कि पीएम होते हैं, पीएम होते हैं। इस प्रकार जो है पहला और तीसरा जो स्टेटमेंट वो आपका, पहला और तीसरा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, दूसरा और चौथा गलत है। तो यहाँ पर जो है केवल एक और तीन आपका सही होगा, केवल और एक और तीन कर लीजिए आप लोग यहाँ पर, इसको हम लोग और इसका जो ऑप्शन ए है उसको सही मान लेंगे हम लोग। पहला और तीसरा जो स्टेटमेंट है आपका सही होगा, केवल एक और तीन। देश का सबसे बड़ा जो कानून अधिकारी होता है वह अटॉर्नी जनरल होता है, तो इसलिए इसका जो दूसरा स्टेटमेंट यह भी गलत हो जाएगा। और कैबिनेट की नियुक्ति समिति के जो अध्यक्ष होते हैं वो आपके पीएम होते हैं, तो इसलिए जो है चौथा स्टेटमेंट आपका गलत होगा, पहला और तीसरा आपका सही होगा। तो यहाँ पर मान लीजिए इसका जो ऑप्शन ए है वो आपका सही है, केवल एक और तीन।
आए हैं अगला प्रश्न हम लोग। यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिया गया है। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जीएसआई द्वारा ओडिशा में भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक मेहराब खोजा गया है। दूसरा स्टेटमेंट है वित्त वर्ष 2022-23 के दौरान तमिलनाडु ने इलेक्ट्रॉनिक सामान के निर्यात में पहला स्थान प्राप्त किया है। केवल एक सही है, केवल दो सही, दोनों सही है या इनमें से कोई नहीं है। तो इसका जो पहला स्टेटमेंट वो सभी सही है। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण द्वारा उड़ीसा में भारत का पहला प्राकृतिक मेहराब खोजा गया है, तो यह स्टेटमेंट आपका सही है। दूसरा स्टेटमेंट यह भी सही है कि तमिलनाडु ने जो है वित्त वर्ष 2022-23 के दौरान इलेक्ट्रॉनिक सामान निर्यात में जो है पहला स्थान प्राप्त किया है। तो इसके जो दोनों स्टेटमेंट आपके सही है। इस प्रकार जो इसका जो ऑप्शन सी है वो आपका सही है। आशा है आप सभी को बहुत कुछ जानने को मिला होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।